हेलो दोस्तों, The Knowledge Hub पे आपका स्वागत है और मैं लेकर आया हूँ मॉडर्न हिस्ट्री के Important Questions जो कि आपके UPSC, BPSC और जितने भी Important exams हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मॉडर्न हिस्ट्री का लेक्चर नंबर थर्ड। तो पहला क्वेश्चन है इसमें, the Muslims is contented and satisfied would become the greatest bulwark of British power in India. Who said this statement? मुसलमान संतुष्ट हैं और संतुष्ट होकर भारत में ब्रिटिश सत्ता का सबसे बड़ा विरोधी बन जाएगा, यह कथन किसने कहा? तो एक तरह से आ, ये जो कथन है ये डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर ने कहा था। उन्होंने किताब लिखी थी the Indian Muslim. ये डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर वही व्यक्ति हैं जिन्होंने इंपेरियल गैजेट ऑफ इंडिया, ये भी इन्होंने ही लिखा था, पूरा इंपेरियल गैजेटर ऑफ इंडिया इन्हीं को कहा जाता था, ठीक है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये सिविल सर्विस ऑफिसर थे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है कि in my belief Congress is to tottering to fall and one of my great great ambitions while in India to assist it to a peaceful demise, who wrote it. किसने कहा था कि कांग्रेस को मैं समाप्त होते देखना चाहता हूँ, पूरी तरह से ख़त्म होते देखना चाहता हूँ, ये मेरी सबसे बड़ी महत्वाकांक्षा है। तो ये कहा था लॉर्ड कर्जन ने। 1899 से 1905 तक लॉर्ड कर्जन रहे थे भारत के वाइसराय, और इनके समय अगर देखें तो पार्टीशन ऑफ बंगाल, बंगाल का विभाजन 1905 में, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहा है। साथ के साथ ताजमहल का रिनोवेशन या जितने भी एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स थे उनका रिनोवेशन जो है वो लॉर्ड कर्जन के समय में हुआ है। इसके बाद ये आ, लॉर्ड कर्जन जो हैं वो एक तरह से कह लीजिए कि हिंदू मुस्लिम डिवाइड के लिए जो बंगाल का पार्टीशन किया था, तो डिवाइड एंड रूल का जो एक तरह से प्रोपोंडर कहिए ट्वेंटी ट्वेंटी सेंचुरी के स्टार्ट में, वो भी लॉर्ड कर्जन ही हैं। इसके बाद है question number third, Sir Michael O'Dwyer was shot dead on thirteenth March 1940 in London by which revolutionary leader? Sir Michael O'Dwyer की 13 मार्च 1940 को लंदन में किस क्रांतिकारी नेता द्वारा गोली मारकर हत्या कर दी गई थी? तो इसका सही आंसर है उधम सिंह। देखिए उधम सिंह ने बदला लिया है। ये माइकल ओ डायर उस समय बंगाल, ये पंजाब के गवर्नर या लेफ्टिनेंट गवर्नर कह लीजिए थे, और इन्हीं के ऑर्डर पर जनरल डायर ने खुलेआम जालियांवाला बाग हत्याकांड करवाया था। तो इसीलिए चूंकि ये वहाँ के गवर्नर थे तो इनके ऊपर सारा ब्लेम जाता है और इन्हीं की हत्या की है उधम सिंह ने। तो माइकल ओ डायर अलग व्यक्ति हैं और जनरल डायर अलग व्यक्ति हैं। Question number four, he is known for Chittagong armoury raid, he was popularly called as Master Da, name the person. उन्हें चिटगांव आर्मरी छापे के लिए जाना जाता है, उन्हें लोकप्रिय रूप से मास्टर दा कहा जाता था, व्यक्ति का नाम बताइए। देखिए ये चिटगांव में आर्मरी जो आर्म्स रखे रखे स्टोर था या आर्मरी जो वहाँ पे ब्रिटिश गवर्नमेंट की थी, उस पर रेड डलवाया था सूर्य सेन ने। एक तरह से अप उस एरिया में इन्होंने अपनी ही सरकार या अपना ही पूरा क्रांतिकारी मूवमेंट चला रखा था, पूरा कब्जा कर लिया था। एक और क्वेश्चन यहाँ से पूछता है मास्टर दा सूर्य सेन से कि स्नेहलता वाडेकर एक फीमेल हैं जो कि बहुत ज़्यादा असिस्ट करती हैं और बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं सूर्यदा को। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है या बहुत जगह पूछा भी गया है स्नेहलता वाडेकर के बारे में। और 1933 में इनके पूरे रिवोल्यूशन रिवोल्यूशन को ख़त्म कर दिया गया था। Question number fifth, which viceroy started to confer the title of Rai Bahadur and Khan Bahadur? किस वाइसराय ने राय बहादुर और खान बहादुर की उपाधि से सम्मानित करना शुरू किया, जो भी काफ़ी लॉयल होते थे ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए, उनके लिए लॉर्ड लिटन ने ऐसा स्टार्ट किया था। देखिए लॉर्ड लिटन 1876 से 1880 तक रहे हैं, लेकिन बहुत कुछ इनके समय में हुआ है। जैसे आर्म्स एक्ट इन्होंने लाया था कि किसी भी हिंदुस्तानी को बिना लाइसेंस के कोई भी किसी भी तरह का आर्म्स नहीं रखने दिया जाएगा, जबकि ब्रिटिशर्स को ये परमिशन होता था। इन्होंने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया कि कोई भी सरकार के खिलाफ यहाँ की लोकल लैंग्वेज में नहीं लिख सकता है, अगर आपको कुछ सरकार का क्रिटिसिज्म भी करना है तो अंग्रेज़ी में ही करना पड़ेगा। इसके बाद ये दिल्ली दरबार सजाते हैं 1877 में और वहाँ पे एम्पेरेस ऑफ इंडिया का ऑफिशियली उन वो ताज जो है विक्टोरिया, क्वीन विक्टोरिया को देते हैं। तो ये लॉर्ड लिटन, इनको कहा भी जाता है वाइसराय ऑफ रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक्स, मतलब विपरीत चरित्रों वाला वाइसराय हैं ये। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है, who is regarded as mother of Indian revolution? Bharat क्रांति की जननी किसे कहा जाता है? तो मैडम भिकाजी कामा। देखिए मैडम भिकाजी कामा ये स्टटगार्ट जर्मनी में 1905 में झंडा फहराती हैं और इसी कारण से ये एक तरह से विदेशी धरती पर भारत माता को की आवाज़ को बुलंद करने के लिए इनको जाना जाता है। तो इसलिए एक तरह से फर्स्ट लेडी हैं जो बिल्कुल खुले रूप से भारत माता को आज़ाद करने के लिए बहुत ज़्यादा लड़ाई लड़ती हैं। तो madam Bhikaji Cama. Question number seven, so always with the assent and often to the dictates of the chamber of com- commerce the government of India is carried on and this is white man burden, who wrote this? अतः सदैव वाणिज्य मंत्रालय के चैम्बर के आज्ञा पत्रों के साथ भारत सरकार द्वारा चलाया जाता है और यह वाइट मैन्स बर्डन है, यह किसने लिखा? देखिए ये क्वेश्चन सिक्सटी फोर्थ BPSC में आया हुआ था, जो 2018 में जिसका प्रीलिम्स हुआ था उसी में ये क्वेश्चन आया था। इसका सही आंसर है सच्चिदानंद सिन्हा। एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि सच्चिदानंद सिन्हा से सिक्सटी फिफ्थ BPSC में भी क्वेश्चन आया है कि who was the modern creator of Bihar. तो मॉडर्न क्रिएटर ऑफ बिहार जो है वो भी सच्चिदानंद सिन्हा को जाना जाता है। और एक और चीज़ सच्चिदानंद सिन्हा के लिए आपको ध्यान रखना है कि जो संविधान सभा का गठन हुआ था उसके प्रोविजनल प्रेसिडेंट, जो कि सबसे सीनियर मोस्ट वहाँ पर मेंबर सच्चिदानंद सिन्हा थे, बिहार से ही थे, और इसीलिए उनको प्रोविजनल प्रेसिडेंट जो है संविधान सभा का बनाया गया था। तो ये कुछ चीज़ें आपको सच्चिदानंद सिन्हा से ध्यान रखनी है। Question number 8, Muslims were foolish, they demanded protection and Hindus were also foolish, they rejected that demand. Who said this statement? मुसलमान मूर्ख थे, उन्होंने सुरक्षा की मांग की, और हिंदू भी मूर्ख थे, उन्होंने उस मांग को अस्वीकार कर दिया। यह कथन किसने कहा? तो ये कथन कहने वाले हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद से भी कुछ क्वेश्चंस आपके पूछे जा सकते हैं, जैसे जो आज़ादी से पहले सर्वाधिक समय तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहने का सौभाग्य मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को प्राप्त है। इसके बाद मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अल हिलाल नाम की पत्रिका चलाते थे और सऊदी अरब से इनका कनेक्शन है, ठीक है। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री भी थे और इन्हीं के बर्थडे पे 11 नवंबर को हर साल शिक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। और अभी आएगा एक क्वेश्चन और कि ऑफिशियल नेगोशिएटर जो क्रिप्स मिशन का है वो भी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, उसमें भी एक नेगोशिएटर थे। तो question number 9, so long as you do not achieve social liberty, whatever freedom is provided by the law is of no avail to you. Who said this statement? जब तक आप सामाजिक स्वतंत्रता प्राप्त नहीं करते हैं तब तक कानून द्वारा जो भी स्वतंत्रता प्रदान की जाती है वह आपके लिए उपलब्ध है। यह कथन किसने कहा? तो इसका सही आंसर है बी आर अंबेडकर। देखिए, बी आर अंबेडकर की लड़ाई केवल, आ, स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई नहीं थी, उनकी लड़ाई सामाजिक लड़ाई भी थी। दलित वर्गों का जो शोषण होता था उसके खिलाफ भी लड़ाई थी। बहिष्कृत हितकारिणी सभा उन्होंने बनाया है, मूक नायक लिखा है, ऑल इंडिया डिप्रेस्ड क्लास को भी रिप्रेजेंट किया है, डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन को भी रिप्रेजेंट किया है। तो एक तरह से, आ, बी आर अंबेडकर और बाद के समय में जगजीवन राम के साथ मिलकर इन्होंने बहुत ज़्यादा 1935-36 के आसपास बहुत ज़्यादा काम किया है दलितों के लिए। Question number 10, by which act autonomy was given to the provinces of British India? किस अधिनियम द्वारा ब्रिटिश भारत के प्रांतों को स्वायत्तता दी गई? तो इसका सही आंसर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 जो है एक तरह से कहा यह जाता है कि दो बातों का रिप्रेजेंटेशन है। एक तो साइमन कमीशन ने जो रिपोर्ट दिया था 1928 में, और दूसरा जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुआ है 1930-31 में, इनसे जो भी बातें निकल कर आती हैं, जो भी निष्कर्ष निकल के आता है, उस सबको सम्मिलित किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में। साथ के साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि भारत का जो संविधान है उसमें भी सर्वाधिक प्रावधान गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से ही लिए गए हैं, भारत सरकार अधिनियम 1935 से ही लिए गए हैं।
Question number 11, which Congress session pass the resolution on fundamental rights? किस कांग्रेस अधिवेशन ने मौलिक अधिकारों पर प्रस्ताव पारित किया? तो इसका सही आंसर है कराची सेशन ऑफ 1931। देखिए, कराची अधिवेशन की अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की है और फंडामेंटल राइट्स और माइनॉरिटी के ऊपर जो अधिकार है, माइनॉरिटी राइट्स के ऊपर, ये पारित हुआ है आपका कराची अधिवेशन में। और बाद के क्रम तक ऐसा ही कुछ चलता है। ये जो फंडामेंटल राइट्स और माइनॉरिटी कमेटी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की बनती है, उसके भी अध्यक्ष जो हैं वो सरदार वल्लभ भाई पटेल ही होते हैं। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन रहा Karachi session of 1931। Question number 12, he established Satyashodhak Samaj and wrote a book Gulamgiri. He championed widow remarriage and started a home for high caste widows. He and his wife were pioneers of women education in India. Name the person. उन्होंने सत्यशोधक समाज की स्थापना की और एक पुस्तक गुलामगिरी लिखी। उन्होंने विधवा पुनर्विवाह का समर्थन किया और उच्च जाति की विधवाओं के लिए घर शुरू किया। वे और उनकी पत्नी भारत में महिला शिक्षा की अग्रणी थीं। व्यक्ति का नाम बताइए। तो इसका सही आंसर है ज्योतिबा फुले। ज्योतिबा फुले की पत्नी है सावित्रीबाई फुले, सावित्रीबाई फुले। तो ये इन दोनों ने पूना में बहुत ज़्यादा काम किया है। जो उच्च वर्ग की महिला, खास करके वैसे प्रेग्नेंट विधवा महिला, जो बच्चे के जन्म के साथ अधिकतर लोग उनको मार दिया करती थीं, उन सब के लिए कहा कि हम एक घर ऐसा बना रहे हैं जिसमें आकर आप रहिए। अगर आप बच्चों को अपने जन्म देने के पश्चात नहीं भी रखना चाहते हैं तो ये जो चाइल्ड केयर होम हम बनाए बनाने जा रहे हैं वो उसका ख्याल रखेगा, उसको मारने की ज़रूरत नहीं है। और विडो रीमैरिज के लिए भी काफ़ी ज़्यादा काम किया है। फिर कहा कि ऐसी हालत इनकी इस कारण से होती है क्योंकि ये पढ़े लिखे नहीं होते हैं, तो महिलाओं को पढ़ाना भी इन्होंने, इन दोनों ने मिलके उस उनके लिए विमेन स्कूल, कॉलेजेस, स्कूल्स इनकी भी व्यवस्था की है। Question number 13, who was the political guru of Subhash Chandra Bose? Subhash Chandra Bose के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो इसका सही आंसर है देशबंधु चितरंजन दास। देखिए, देशबंधु चितरंजन दास ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगे क्योंकि एक तो सुभाष चंद्र बोस चूँकि वो भी इंडियन सिविल सर्विस में थे, तो उनको भी लेकर मतलब एक तरह से प्रेरणा स्रोत हैं चितरंजन दास उनके राजनीति में आने के लिए। साथ के साथ अलीपुर बॉम्ब केस जो है, अलीपुर बॉम्ब षड्यंत्र जो है, जिसमें अरबिंदो घोष जो है वो अभियुक्त बनाए गए थे, तो उनको जो है एक्विट किया है, उनको दोष दोषा मुक्त करवाया है चितरंजन दास ने। साथ के साथ Chittaranjan Das home rule league movement के समय भी एनी बेसेंट के खेमे को समर्थन करते हैं। और उसके बाद जब असहयोग आंदोलन का समय होता है तो उसके बाद स्वराज पार्टी की स्थापना करके उसके चेयरमैन भी बनते हैं चितरंजन दास। 65th BPSC में इनसे एक क्वेश्चन पूछा था, इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक कौन है? तो उसका भी सही आंसर क्या है? Chittaranjan Das. Question number 14, The Congress was divided in two parts in the Surat session of Congress in 1907. Who presided the session? जो सूरत विभाजन है, सूरत स्प्लिट है, वो 1907 में हुआ है। इस अधिवेशन के की अध्यक्षता किसने की थी? देखिए, होना ये अधिवेशन सूरत में नहीं था, नागपुर में होना था और अध्यक्ष रास बिहारी घोष ना होके लाला लाजपत राय होते, लेकिन मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट के बीच में काफ़ी ज़्यादा तनाव बढ़ गया था, तो इसलिए मॉडरेट्स को डर था कि अगर नागपुर में अधिवेशन होता है तो तिलक का बहुत स्ट्रांग होल्ड है नागपुर, वो जो चाहेंगे वो करवा ले जाएंगे नागपुर में, तो इसलिए इस अधिवेशन को सूरत शिफ्ट किया गया। और साथ के साथ लाला लाजपत राय और तिलक एक ही खेमे के हैं, तो इसलिए उसको बदल के फिर रास बिहारी घोष एक मॉडरेट लीडर हैं, उनको बनाया गया। और यहाँ पर नरम दल और गरम दल दोनों में विभाजन हो जाता है कांग्रेस में। फिर वो पुनः एक जो है वो 1916 में होते हैं। Question number 15, Muslim League and Congress agreed to collaborate for freedom fighting in 1916. The pact is known as. Muslim League और कांग्रेस ने 1916 में स्वतंत्रता संग्राम के लिए सहयोग करने पर सहमति व्यक्त की। संधि को डैश के रूप में जाना जाता है। तो इसका सही आंसर है लखनऊ पैक्ट। लखनऊ पैक्ट में कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक हुए हैं। कांग्रेस जो 1909 का भारत परिषद कानून है, इंडियन काउंसिल एक्ट है, उसके तहत मुसलमानों को पृथक निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था की गई थी। लखनऊ पैक्ट के तहत कांग्रेस ने उस मांग को स्वीकार कर लिया है या कि उनका जो पृथक निर्वाचन मंडल है वो यथावत बना रहे, और बदले में मुस्लिम लीग उनके फ्रीडम मूवमेंट को, कांग्रेस के फ्रीडम मूवमेंट को सपोर्ट करने की बात करी है। तभी होम रूल लीग मूवमेंट को सपोर्ट किया है मुस्लिम लीग ने। Who started permanent settlement in Bengal? Bengal में अस्थाई समझौता या अस्थाई बंदोबस्त किसने शुरू किया? देखिए, कॉर्नवॉलिस ने 1793 में अस्थाई बंदोबस्त शुरू किया, जिसके तहत जमींदार का पद स्थापित किया गया और जमींदार को कहा गया क्या कि अभी के हिसाब से हम आपके लिए एक टैक्स, मतलब जो रेवेन्यू है वो कलेक्शन बताते हैं, जितना भी रेवेन्यू अभी कलेक्ट हो रहा है उसका दस बटे ग्यारहवां हिस्सा आप ब्रिटिश को दे देंगे और एक बटे ग्यारह आप अपने पास रखेंगे। और अगर आप फ्यूचर में अधिक टैक्स भी कलेक्ट करते हैं तो जो भी एक्स्ट्रा टैक्स होगा वो आप खुद अपने पास रख सकते हैं। ये परमानेंट सेटलमेंट था, अस्थाई बंदोबस्त था, कॉर्नवालिस के द्वारा लाया गया। इससे फ़ायदा क्या हुआ? तो अब लोगों को जो पीजेंट्स हैं या छोटे किसान हैं या मजदूर हैं जो खेत में काम कर रहे हैं, उनके लिए अब विलेन के रूप में जमींदार हो जाएंगे, ना कि Britishers. Question number 17, who founded India House at London in 1905? 1905 में लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की? तो इसका सही आंसर है श्यामजी कृष्ण वर्मा। और यहाँ से बहुत सारी गतिविधियाँ हुई हैं। एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है मदन लाल धिंगरा। मदन लाल धिंगरा ने विलीज की हत्या कर दी थी, आ, यहीं इसी से संबंधित थे वो भी। इसके बाद जो आ, वी डी सावरकर जब लंदन में थे वो भी इंडिया हाउस से ही कनेक्टेड थे। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे आ, एक तरह से क्रांतिकारी गतिविधि या कह लीजिए कि भारत को स्वतंत्र करवाने के लिए जो उनकी इच्छा थी उसको एक तरह से बल मिलता था इंडिया हाउस में, और उसकी स्थापना श्यामजी कृष्ण वर्मा ने की थी। Who was the first satyagrahi in individual satyagraha of 1940? 1940 के व्यक्तिगत सत्याग्रह में पहला सत्याग्रही कौन था? तो इसका सही आंसर है आचार्य विनोबा भावे, और द्वितीय सत्याग्रही जो हैं वो पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। मतलब ऐसा सोचा गया कि जगह-जगह पर सरकार के सरकारी स्थानों पर जाकर आपको जो लोकल लीडर हैं वो सत्याग्रह करेंगे। तो जैसे बिहार में भी कृष्ण सिंह ने, अनुग्रह नारायण सिंह ने किया था, या अलग-अलग जगह जो लो, लोकल लीडर्स थे उन्होंने व्यक्तिगत रूप से सत्याग्रह सरकारी स्थानों पर जाकर किया था। तो उसमें पहले आचार्य विनोबा भावे और second Jawaharlal Nehru. For which movement Gandhi ji admitted that he had committed a mistake of Himalayan magnitude? किस आंदोलन के लिए गांधी जी ने स्वीकार किया कि उन्होंने हिमालयी परिमाण की गलती की है? तो इसका सही आंसर है रॉलेट सत्याग्रह। देखिए, रॉलेट एक्ट लाया गया था 1919 में, जिसको काला कानून कहा है गांधी जी ने। फंडामेंटल राइट या सिविल राइट पर हमला बताया है, क्योंकि बिना किसी वारंट के दो साल तक किसी को भी जेल में जा, डाला जा सकता था और उस अवधि को बढ़ा के इनफाइनाइट टाइम तक किया जा सकता था। तो इसीलिए कहा कि बिना किसी बात के, बिना किसी प्रो वारंट के किसी को ऐसा जेल में डाल देना, ये मानवाधिकार पर हमला है, सिविल राइट पर हमला है, फंडामेंटल राइट्स पर हमला है। Question number twenty, which two big leaders were official negotiators with Cripps mission? Cripps mission के साथ कौन से दो बड़े नेता आधिकारिक वार्ताकार थे? तो इसका सही आंसर है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। देखिए, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है वो उस समय कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे 1942 में, और पंडित नेहरू, ये 1942 में ही पंडित नेहरू को गांधी जी ने बता दिया था कि मेरे अगर अब कोई, मेरे बाद अगर मेरे कोई वारिस होंगे, कोई उत्तराधिकारी होंगे कांग्रेस में, तो वो पंडित जी नेहरू होंगे। तो इसलिए पंडित नेहरू उस समय से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल में आ जाते हैं। और साथ के साथ नेहरू जी ने इस, जब क्रिप्स मिशन फेल हो जाता है तो नेहरू जी ने कहा कि it was a train without engine. ये एक ऐसा ट्रेन था जिसमें कोई इंजन ही नहीं था कि किस तरह से भारत को हम डोमिनियन स्टेटस देंगे, क्या रणनीति होगी, कैसे कैसे योजनाएं होंगे, इसकी कोई भी बात नहीं बताई गई थी। केवल ये कह दिया गया था कि हम युद्ध के बाद आपको डोमिनियन स्टेटस दे देंगे, एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली दे देंगे, लेकिन कैसे देंगे इसकी कोई जानकारी नहीं थी। तो इस ये 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके सामने मैंने डिस्कस किए। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much.